फ्लाइट में यात्रा करने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है, इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। अगर आप घरेलू उड़ान से यात्रा करना चाहते हैं या विदेशों में यात्रा करना चाहते हैं तो कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है। अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। फ्लाइट में यात्रा करने के लिए कोई ना कोई डॉक्यूमेंट होना जरूरी है, जिसमें घरेलू उड़ान के लिए अलग नियम है और अंतर्राष्ट्रीय उड़ान के लिए अलग नियम है। सबसे पहले हम अंतर्राष्ट्रीय उड़ान के बारे में जानेंगे। अगर आप विदेशों में जाना चाहते हैं तो आपके पास वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए। इसके अलावा उस देश का वीज़ा होना चाहिए। एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर जा रहे हैं तो वैलिड वीज़ा होना चाहिए। अगर टूरिस्ट पे जा रहे हैं तो वीज़ा और जिस देश के जैसे नियम है वैसे डॉक्यूमेंट भी होना चाहिए। जैसे कि बहुत देश में जाने के लिए, जैसे यूएई वगैरह में जाने के लिए आपको रिटर्न टिकट और होटल बुकिंग कंफर्म दिखाना होगा। इसके अलावा साठ हज़ार बैलेंस, ये सब मतलब कि जिस देश में जा उस देश के हिसाब से आपको फॉलो करके यात्रा करना है। लेकिन मेन डॉक्यूमेंट होता है पासपोर्ट और वीजा। अगर आप घरेलू उड़ान से यात्रा करना चाहते हैं, मतलब इंडिया से ही इंडिया में, एक सिटी से दूसरे सिटी में या एक राज्य से दूसरे राज्य में अगर घरेलू उड़ान से यात्रा करना चाहते हैं तो आपको पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं है और न ही आपको वीज़ा की ज़रूरत है। सिर्फ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। अगर आधार कार्ड नहीं है तो पहचान पत्र होना चाहिए। अगर पहचान पत्र भी किसी वजह से नहीं है तो आपके पास पासपोर्ट भी हो तो भी यात्रा कर सकेंगे। मतलब कि घरेलू उड़ान से यात्रा करने के लिए एक आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। पर्सनल डॉक्यूमेंट सभी लोगों के पास दो तरह के होते हैं। एक तो होता है एड्रेस प्रूफ। एड्रेस प्रूफ अगर लेकर के जाएंगे तो ट्रैवल नहीं कर सकेंगे। आइडेंटिटी कोई भी प्रूफ होना चाहिए, जैसे आधार कार्ड हो गया, आपके पासपोर्ट हो गया या Voter आईडी कार्ड वगैरह है, इन सब डॉक्यूमेंट को लेकर के और यात्रा कर सकेंगे।